सबसे पहले तो मैं नाइक साब को जन्यवाद देता हूँ कि इस खुला दिवेशन में तमाम लोगों की आप जवाब दे रहे हैं और अधिक तर गेर मुस्लिमों को लोगों को जवाब दे रहे हैं और संतूश कर रहे हैं मेरा जवाब यह है मैं त्रिलोक संजेन नगर परिश्द उपाताइस कि संगंज मैं जहिन धरम में जहिन परिवार में जन्म हुआ हूँ और अधिक तर जो घर में जन्म लेते हैं उसी धरम का पालन करते हैं लेकिन मैं इंसानियत धरम मानता हूँ और तमाम धरम की किताबों को पढ़ता हूँ और तमाम लिखी वी अच्छी बातों को मैं गहन करता हूँ लेकिन एक बात आज जानना चाहता हूँ कि आप यहां केवल जैसा मुझे सुनने में और देखने में अभी पढ़ रहा है कि आप जो बात कह रहे हैं केवल इसलाम धरम की की आखरी बात इसलाम धरम की सारी बातों को अब कबूल करवा रहे हैं और इसलाम धरम को सुरोपरी मान रहे हैं मैं भी मानूंगा अगर आप मेरी बात को अभी इसाई धरम भी है बोत धरम भी है जैन धरम भी है और सिख धरम भी है हिंदुन धर्म भी है और धर्म क्या है धर्म तो मैं मानता हूं पानी का धर्म ठंडा है सुर्य रोशनी देता है उतका धर्म है चांद रोशनी देता है वो धर्म है हवा का बैना वो धर्म है यह संपरदाय है या क्या है या किसको मानना चाहिए या जो लोग जहां मान कि पाइने वह अच्छी बात है ये हम नहीं नहीं मानने है तो इसमें महारा क्या नुक्सान मैं इसको ज़रा तमाम बातों को मेरा स्वेस्टिकंट चाहिए कि किस धरम को मानने से और किस बात को मानने से मनुस्ट का कल्यान हो सकता है बाइसाब ने बहुत अच्छा सवाल पूछा है और बहुत एहम सवाल पूछा है वो कहते हैं कि वो इंसानिय धर्म में मानते हैं सारी मध़ब किताब को पढ़ते हैं लेकिन या देख रहे कि जाकिर बाकी लोग का हवाला देखे लेकिन इसलाम कहते है कि इसलाम फाइनल है इसलाम में ने या पताब इसलाम में ने बाइसाब ये मैं नहीं कह रहा हूँ ये वेद में लिखा है अगर वेद में लिखा है कि आखरी आउतार कल की आउतार है अगर लिखा है तो मैं उस चीज़ को निकाल नहीं सकता हूँ ना मैंने तो नहीं लिखा हूँ उसी तरीके से Bible में लिखा है आपने का Bible का आपने का वेट का Bible में लिखा है Bible पढ़ेंगे Gospel of John chapter number 16 verse number 12 to 14 इसा अले सलम कहते है I have many things to say unto you but he cannot bear them now for even the spirit of truth shall come नहीं लिखी ना मैंने तैकिक की अगर मैं तैकिक करें थे आप आके बोलो डॉक्टर जाकिर नाइक आप जो कहरें Bible में Bible में नहीं है लेकिन आपने कभी यह नहीं सुना आप आजीब बात सुन रहे तो आपको आजीब लग रहा है और बहुत लोग अजीब लग रहा है कुछ लोग कभूल करें कुछ लोग कभूल करने से डरते फरक यह नहीं है नहीं नहीं सुनी बात तो यह आप बोलना चाहिए जाकिर भाई Bible में Gospel of John chapter 12 verse 14 है ही नहीं अब लेके हो Bible पड़ो मेरी बात यह कलकी पुरा नहीं कहने आपकी किताब में लिखा है तो मैं चुपा तो नहीं सकता हूँ मैं क्या कहता हूँ के सारी धार्मी किताब को लो और यक्सा है वो फॉलो करो तो यक्सा नहीं उसको छोड़ दो ना तो अक्सर जितने अहम मजभब है चाहे हिंदू मजभब है चाहे भुद मजभब है चाहे इसायत है चाहे जुडाइजम है चाहे इसलाम है सारे में यक्सा लिखा है आप अगर पढ़ेंगे हिंदू मजभब की किताब वेद पढ़ेंगे बाइबल पढ़ेंगे Old Testament, New Testament, Judaism, Christianity, Islam ये चारो मेन मजभब को आप लेंगे सब में लिखा है खुदाएक है उसका कोई आख्स नहीं है आखरी पैगंबर मुहम्मद स्वाइब तो मैं तो नहीं चुपा सकता हूँ मुसल्मान भी चोग जाते Islam और Hinduism में यक्सानित होई नहीं सकती कितने मुसल्मान मेरे खिलाफ है Hinduism और Islam में यक्सानित होई नहीं सकती लिकिन जब खुदा फर्माते ताला विला कलिमतिन सवाइन बेना बेनकुम आओ हम उस बात की तरफ जो यक्सा है मैं भाई साब जितनी लंबी तकरीर में दे सकता हो Hindu और Islam मदब में यक्सानित उस से लंबी तकरीर जे सकता हो difference के अपर अक्तिलाफ पर लेकिन मेरा काम अक्तिलाफ ने मेरा काम यक्सानित का है क्योंकि मैं तालिब इलम हूँ मैं अगर तकरीर करने लगू के Hindu मदब और Islam में difference क्या है तो और लंबी तकरीर कर सकता हूँ में लेकिन मेरा काम है लोगों को जोड़ना लोगों को तोड़ना नहीं लेकिन जोड़ते वक जब मालूम पढ़ रहा है सही अगर बाकी के धार्मिक गुरू अपने लोग से नहीं कह रहे क्या उनके किताब में लिखा है क्या खुदा एक है खुदा के लावा किसी की और पूजा नहीं करना चाहिए आखरी पैगमन अमद सुला संकुन की गल्ती है मेरी गल्ती क्या है मैं तो खुले मंच में बोल रहा हूँ और मैं कहता हूँ कि आओ आपके धार्मी का अदमी को लेकिए अगर गल्ती है बेटके हम डिस्केशन करेंगे जिस तरीके से मैंने शीशी रवीशंकर के साथ किया था शीशी रवीशंकर हंदुस्तान में हंदुस्तान में सबसे ज्यादा माने जाने वाले इन स्क्रिप्टर्स में शीशी रवीशंकर है उनके साथ मुनादरा किया मैंने ओपन स्टेश के अपर ओपन ली तो इसके अंदर अगर हक बास सामने आ रही है लोग हक कबूल कर रहे उसमें क्या है अब मुझे इसी कोई चीज लेगाओ जो मैनें मानता हूँ और कुराण और वहिद में लिख एक्ऽ मैं अब एक चीज़ पेश करो मुझे अब जो कुराण और वहिद में लिख है समझे रख क्या मूँसे बोलता हूँ मैं इसको कहते हैं इनसानियत खाले मुझे बोलना inisaniyt क्या है यह तो politician का काम हो गया मैं सब में मानता हूँ सब में मानता हूँ सब में मानता हूँ तो आमलतो करो जो आदमी आमल ने करटा सिर्फ मुझे बोलता है तो माफ करना मेरे हिसाब से ठोंगी है उलोग आते platform पे बोलते है सरव धरम एक है, वो ढोंगी है उन्होंने अपने किताब ही नहीं पढ़ी है ऐसे ढोंगी लोग से क्या बात करना मैं हक्की बात कर रहा हूँ आप एक चीज मुझे दिखाओ जो कुराण अवेद में लिके मैं फ़वरान मानूँगा, चैलिंज करता हूँ मैं एक चीज दिखाओ, जो आपके शास्त्रे में लिके और कुरान में लिके फ़वरान मानूँगा, इसको बोलते हैं जिगर जाग हूँ मैं आपसे, आपसे जाग हूँ लेकिन जिगर रखता हूँ, अलम्दुलिल्ला बरे मंच पे, सिरे भ्याने दिगर दिगर मुमालिक में जाके बोलता हूँ इसलिए लोग मुझसे डरते है या आ जाएगा तो पॉल खुल जाएगा, हमारे दुकान बंदो जाएगी, लोग बोलते हमारे दुकान बंदो जाएगी, मैं जब जानता हूँ पर और जैसा अपने सुबा में कहा था कर लोग विरोध कर रहे हैं अच्छे लोग का वही बात मैं हक्की बात क्यों किस्से डर ना कुले मंच में कह रहा हूं मुझा आजाद ये इस देश में अगर किसी को आने का मुकाबला करने का तो डायलोग भी करने में तैयर हूं ऐसा किस्से के पास हिलम है चा仁 मध्व क्रिश्यनेध्य मध्व का कोई भी शक्स जो 10,000 कोई भी हिंदू कोई भी क्रिश्चन दुनिया में जो अपने खुझी tक्रीव पे 10,000 लोग को गैदर कर सकता है यहां माशाला है कितने लोगे यहां तक्रीबंगे अबर बार Miller सिर्फ 10,000 अपने था करना चाहता है मैं तयार हूँ वह by मैंया लॉग पुछ यहां जिस menovation करना चाहँ हूँ क्योंकि बात करता हूं ताली बोलना सर्व धर्म क्या है मैं सच्ची में लोग को एक करने चाहता हूं जो पुरान में लिखा है जो वेड में लिखा है जो बाइबल में लिखा है